दोस्तों दीशपर में खतर्णाक, मुसलादार, भारी बारिश, भहेंकर, अंदी-तुफान, से कई राज्यो में बीध भहेंकर और खरापस्तिती बन गई है और साथी बाड़ से कई राज्यो में भारी तबाही हो चुकी है जो की आगे भी जारी रहेगी नमशकार दोस्तों मैं खुशी आपका स्वागत करती हूँ आज के ताजा मौसम समाचार किस वीडियो में दोस्तों अगर आप भी अपने गाव राज्य जिला ये शेत्र से जुड़े ताजा मौसम का हाल जानना चाहते हैं तो कमेंट में अपने राज्य अपने सब्सक्राइब करनाटक कॉंकर और गोवा दक्षिन आंत्रिक करनाटक और मध्य प्रदेश के पश्चिमी हिस्सों में हलकी से मध्यम बारिश हो सकती है इसके लब पूर्वुत्र भारत सिक्की सब हिमाले पश्चिम मंगाल बिहार जारकन राइल सीमा दक्षिन पूर्फ ग बात आया है कि बंगाल की खाड़ी के उत्तर पश्चिम समिर कई शेत्रों में एक ताजा चक्रवात बन रहा है इसके कारेंट 15 सितंबर से ओडिसा आंध्रप्रदेश और तेलांगना में बाहरी बारिश के आसार है इसके लावए शनिवार और अविवार को मध्य समूर तर्टी करनाटक और केरल में हलकी से मध्यम बारिश के साथ कुछ सानों पर भारी बारिश भी संभावना है वहीं दक्षणी तर्टिया आंध्र प्रदेश लक्षदीप तिलांगना पूर्वत्तर भारत पूर्वत्तर राजस्तान उत्राकर्ण हिमाचल प्रदेश औ समूर तक कहीं कहीं भारी बारिशों की इसलिए लोग साब्धान और सतर्क रहें आंचली मौसम विज्यान के इंदर लखनों के मुताबिक पश्चिमी उत्रप्रदेश के कुछ स्थानों और पूर्वी उत्तरप्रदेश मधिकांश स्थानों पर बारिश और गर्ज के साथ बचारे पढ़ सकती हैं मौसम विज्यानिकों के मुताबिक 13, 14 और 15 सितंबुर को पूरे यूपी में एक या दो स्थानों पर में गर्जन के साथ आकाशिय बिचली गिरने की संबाबना है दोस्तों स्काइमिट वैथर के मुताबिक आने वाले कुछ घंटों में उत्तरप्रदेश, 36 गड़, उडिसा, पूर्वी मध्याप्रदेश और नमान और निकोबार दीप समू, 30 करनाटक और केरल में हलकी से मध्याब बारिश के साथ कुछ स्थानों पर भारी बारिश हो स दोस्तों आज के मौसम समाचार की वीडियो में वस इतना है, ऐसे ही तमाम मौसम समाचार अपने मुबाइल पर फ्री में पाने के लिए आप हमारी चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले, साथी वीडियो को लाइक करना ना भूले, धन्यवाद